स्वागत है आपका डीएनए के इस नए वीडियो में। पाकिस्तान ने भारतीय उत्पादक का बहिष्कार किया है और आईएमएफ ने बोला है कि अगर भारत राइस एक्सपोर्ट को बैन अगर नहीं हटाता है तो वर्ल्ड में जो होगा फूड की प्राइस इंक्रीज होगी और भारत इसके लिए जिम्मेवार होगा। अब क्या है पूरा मामला, आज मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आपको बता दें कि भारत और पाकिस्तान के बीच वर्ष 2019 से ही ट्रेड बंद है, लेकिन पाकिस्तान ने ये नया क्या कांड किया है उसके लिए मैं आपको एक वीडियो दिखाने जा रहा हूं। आप उस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें, फिर आगे मैं आपसे बात करता हूं।
उससे पहले आपसे एक छोटा सा प्रश्न है, कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं आपको बताना है। ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी छः, ऑप्शन सी आठ या ऑप्शन डी दस। मैं इसका उत्तर आपको वीडियो के एंड में बता दूंगा। अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए और चलिए वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं।
आपकी डिस्प्ले पर इस वक्त जो वीडियो मैं प्ले करने जा रहा हूँ ये वीडियो पाकिस्तान का है। पाकिस्तान के लाहौर में इसे शूट किया गया है। रिपोर्टर जो है क्या पूछती है उसके बाद इस वीडियो को मैं आगे आपसे बात करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
लेकिन अब आईएमएफ रिक्वेस्ट कर रहा है कि काइंडली आप ये बैन हटा दें। अगर बैन नहीं हटाते हैं तो बाकी जो मुल्क है वो रिटेलिएट करेंगे आपके इस हरकत के ऊपर। तो क्या कहना चाहते हैं कि India को बैन हटा देना चाहिए?
देखिए, ऑब्वियसली उनको बैन
सबसे पहले आप प्रोपेगेंडा सुनिए। आईएमएफ ने रिक्वेस्ट किया है ना कि भारत को बोला है कि अगर आप बैन नहीं हटाएंगे तो बाकी सब मुल्क मिलकर आपका बहिष्कार करेगा। रिटेलिएट कर रही है, इस तरह से सवाल पूछा जा रहा है और एक प्रोपेगेंडा तैयार किया जा रहा है जो सरकार की तरफ से पाकिस्तान के अंदर चलाया जा रहा है ताकि आईएमएफ का लोन जो आया है उसे सरकार को पे आउट न करना पड़े।
जो है वो हटा देना चाहिए, बिकॉज ये बेसिक नेसेसिटी है हर ह्यूमन बीइंग की, ख्वाह वो पाकिस्तानी है, ख्वाह वो भारतीय है, ख्वाह वो जापानीज है, कुछ भी है, किसी भी मुल्क से ताल्लुक रखता है, तो ये इसकी बेसिक नेसेसिटीज है जिनको जो है वो सबको हक है कि वो, अ, जो है वो उसको खाएं, क्योंकि गरीब आवाम के पास आटा, घी, दाल, चावल के अलावा, इसके अलावा तो उसके पास कुछ होता ही नहीं है। चिकन मीट वगैरह के तो उसके पास पैसे नहीं है जितनी महंगाई चल रही है, ठीक है। तो आई थिंक सो India को चाहिए कि बैन को खत्म कर दे, और जो आईएमएफ ने स्टेप लिया है और उन्हें इस बात पर जो है वो कहा है कि आप अपने स्टेप को बैक करो और जो है वो एक्सपोर्ट को खोल दो, that is a very big step कि मुझे अच्छा लगा कि आईएमएफ ने ये स्टेप लिया और आईएमएफ ये चाहती है। तो आज पहली दफा लगा कि आईएमएफ वाकई हमारे साथ है और वो चाहती है कि हमारी बेसिक नेसेसिटीज पूरी हो जाए। इसके
यहाँ पर मैं वीडियो रोक रहा हूँ। यहाँ जो महिला इंटरव्यू दे रही है उन्होंने कहा कि आईएमएफ ने स्टेप लिया India के खिलाफ, उन्होंने स्टेप नहीं लिया, क्यों रिक्वेस्ट किया और एक प्रोपेगेंडा किया जा रहा है पाकिस्तान में ताकि लोग जो इसकी जिम्मेवार भारत के अंदर। आपकी डिस्प्ले पर इस वक्त जो वीडियो मैं प्ले करने जा रहा हूँ ये वीडियो पाकिस्तान का है। पाकिस्तान के लाहौर में इसे शूट किया गया है। रिपोर्टर जो है क्या पूछती है उसके बाद इस वीडियो को मैं आगे आपसे बात करूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं।
लेकिन अब आईएमएफ रिक्वेस्ट कर रहा है कि काइंडली आप ये बैन हटा दें। अगर बैन नहीं हटाते हैं तो बाकी जो मुल्क है वो रिटेलिएट करेंगे आपके इस हरकत के ऊपर। तो क्या कहना चाहते हैं कि India को बैन हटा देना चाहिए?
देखिए ऑब्वियसली उनको बैन
सबसे पहले आप प्रोपेगेंडा सुनिए। आईएमएफ ने रिक्वेस्ट किया है ना कि भारत को बोला है कि अगर आप बैन नहीं हटाएंगे तो बाकी सब मुल्क मिलकर आपका बहिष्कार करेगा। रिटेलिएट कर रही है, इस तरह से सवाल पूछा जा रहा है और एक प्रोपेगेंडा तैयार किया जा रहा है जो सरकार की तरफ से पाकिस्तान के अंदर चलाया जा रहा है, ताकि आईएमएफ का लोन जो आया है उसे सरकार को पे आउट न करना पड़े।
जो है वो हटा देना चाहिए बिकॉज़ ये बेसिक नेसेसिटी है हर ह्यूमन बीइंग की। ख्वाह वो पाकिस्तानी है, ख्वाह वो भारतीय है, ख्वाह वो जैपनीज़ है, कुछ भी है, किसी भी मुल्क से ताल्लुक़ रखता है तो ये इसकी बेसिक नेसेसिटीज़ है जिनको जो है वो सबको हक है कि वो जो है वो उसको खाएँ क्योंकि गरीब आवाम के पास आटा, घी, दाल, चावल के अलावा इसके अलावा तो उसके पास कुछ होता ही नहीं है। चिकन मीट वगैरह के तो उसके पास पैसे नहीं है जितनी महँगाई चल रही है, ठीक है? तो आई थिंक सो India को चाहिए कि बैन को ख़त्म कर दे और जो आईएमएफ ने स्टेप लिया है और उन्हें इस बात पर जो है वो कहा है कि आप अपने स्टेप को बैक करो और जो है वो एक्सपोर्ट को खोल दो। That is a very big step कि मुझे अच्छा लगा कि आईएमएफ ने ये स्टेप लिया और आईएमएफ ये चाहती है। तो आज पहली दफ़ा लगा कि आईएमएफ वाक़ई हमारे साथ है और वो चाहती है कि हमारी बेसिक नेसेसिटीज़ पूरी हो जाए। इसके
यहाँ पर मैं वीडियो रोक रहा हूँ। यहाँ जो महिला इंटरव्यू दे रही है उन्होंने कहा कि आईएमएफ ने स्टेप लिया India के खिलाफ, उन्होंने स्टेप नहीं लिया कि वो रिक्वेस्ट किया और फैलाया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर, ये इसलिए फैलाया जा रहा है ताकि लोग पाकिस्तान के लोग ये माने कि भारत के कारण महंगाई बढ़ रही है दुनिया भर में और भारत के कारण पाकिस्तान में ये सारे चीज़ हो रहा है और ये प्रोपेगेंडा तैयार होना शुरू हो गया और इसे काउंटर करना हम भारतीयों का कहीं ना कहीं ना फ़र्ज है।
प्रोपेगेंडा जो प्रोपेगेंडा
और इससे अगर एक भी विदेशी कहीं इनके बातों में आ जाता है तो कहीं ना कहीं हमारे देश का मर्यादा जो होगा दुनिया भर में कम होगा। और इनका बोलना यह है कि भारत को बैन हटा देना चाहिए, तो बैन कैसे हटा दे भारत? भारत अपने एक, एक लाख चालीस करोड़ आवाम को पहले खाना देगी, फिर दुनिया भर के बाकी सभी देशों की जिम्मेवारी लेती है। जनसंख्या बढ़ाना अगर आपकी जिम्मेवारी है, छोटे से मुल्क में 24 करोड़ से अधिक जनसंख्या आपकी हो गई तो उस जनसंख्या को खाना खिलाना भी आपकी जिम्मेवारी होना चाहिए। अगर आप इस बात पर भरोसा रखते हैं कि बच्चा हम पैदा कर लेते हैं और खिलाने वाला अल्लाह है ही, तो शायद आप गलत हैं। इक्कीसवीं सदी चल रही है और यहाँ पे खिलाने के लिए पैदा अगर आप करें तो खिलाना भी आपको ही पड़ेगा। चलिए खैर अब आते हैं मुद्दे के ऊपर।
चावल जो बैन किया है
और दुनिया भर के 160 देशों में भारत की चावल की मांग थी। भारत जो है ग्लोबल चावल मार्केट का 40% हिस्सा भारत के पास था, जो कि भारत ने बैन कर दिया। भारत जो है गैर बासमती राई के हिस्सा लगभग लगभग 25% था। दुनिया भर में भारत 160 से अधिक देशों में चावल बेचता था। भारत के प्रमुख जो ग्राहक थे जो चावल भारत से खरीदते थे उसमें सबसे आगे अमेरिका, इटली, थाईलैंड, स्पेन और श्रीलंका था। इन सभी देशों में महंगाई जो होगी चावल की अचानक से बढ़ेगी और इससे भारत की जो खित्ते में पकड़ होगी, भारत की ज़रूरत होगा, इन देशों को और ज़्यादा दिखाई देने वाला है। ये कुछ तो फैक्ट थी। आपको बताते हैं भारत चावल बेचने से कितने रुपए कमाता है हर साल।
2012 से
भारत जो है दुनिया भर में चावल निर्यात में नंबर वन देश बना।
गैर बासमती राइस जो हमारे यहाँ उत्पन्न होता है, उसमें 2022-23 में भारत ने 4.2 मिलियन अमेरिकी डॉलर का चावल दुनिया भर के देशों को बेचा। उससे पहले वित्त वर्ष में 21-22 में 3.3 मिलियन और 23-24 के अप्रैल में 15.54 लाख टन निर्यात किया गया था। पिछले साल की बात करें दोस्त तो 22-23 में जो अप्रैल मई था उसमें 35 प्रतिशत ज़्यादा था। आपको बता दें, भारत ने ये सारे बैन इसलिए किए ताकि भारत के अंदर चावल की जो प्राइस है वो इंक्रीज ना हो और भारतीय लोगों को कहीं महंगाई का सामना न करना पड़े, इसलिए भारत ने चावल की निर्यात पर बैन लगाया है। लेकिन आपको बता दें, भारत जो है इसके ऊपर देश देश टू देश, कंट्री टू कंट्री फ्रेंडशिप में चावल दे सकता है। जैसे कि हमने वीट यानी कि गेहूं के ऊपर बैन लगाया था तो मिस्र को हमने गेहूं दिया था और भी बहुत सारे देशों को हमने गेहूं दिया था। टोटल देश थे सत्तर गेहूं लेने वाले। उसी प्रकार भारत चावल देगा उन देशों को जिनको ज़रूरत ज़्यादा होगी, जो पे नहीं कर पाएंगे। लेकिन अमेरिका, इटली, थाईलैंड ये सभी देश जो है भारत को पे कर सकते हैं, तो भारत इन्हें चावल हाई रेट पर दे सकता है। और श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, अगर ये सभी देश रिक्वेस्ट करते हैं भारत सरकार को तो भारत चावल उन्हें भी दे सकता है।
तो कबड्डी में टोटल खिलाड़ियों की संख्या होती है सात, जिन्होंने भी सात आंसर मारा है उनका आंसर बिल्कुल सही है। चलिए आज के लिए बस इतना ही। आपको बताना कि क्या भारत सरकार सही किया और पाकिस्तान में जिस प्रकार से प्रोपेगेंडा हो रहा है क्या वो सही हो रहा है या गलत, आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपना राय जरूर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।